What's up guys, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि bhagwan ganesh यानी lord ganesha की पूजा क्यों करनी चाहिए। और वैसे भी लोग lord ganesha की पूजा बहुत करते हैं और मुंबई महाराष्ट्र में तो बहुत ज़्यादा lord ganesha के फॉलोअर हैं और वहाँ हर साल उनकी जो पूजा है, lord ganesha का जो विसर्जन है, वो बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। लेकिन ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं है कि lord ganesha की पूजा होती क्यों है, उससे क्या बेनिफिट है। और जैसे मैंने बोला है, कई बार बोला है कि भगवान की पूजा किसी भी फ़ायदे के लिए नहीं करनी चाहिए। भगवान की जो पूजा है वो आपको अपने मन से करनी चाहिए, आपको अच्छा लगता है तब करनी चाहिए, ज़बरदस्ती कोई पूजा नहीं होती। तो मन की बात है, आपका विश्वास है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि lord ganesha की पूजा से आपको क्या बेनिफिट होता है और इसका संबंध कहीं ना कहीं ketu से जुड़ता है। ketu हमारे बर्थ चार्ट में कहीं भी प्लेस्ड हो, चाहे फर्स्ट हाउस में हो, सेकंड हाउस में हो, थर्ड हाउस में हो, या ketu का एस्पेक्ट जिन जिन हाउसेज में पड़ता है उन सब चीज़ों को हम इनिशियल लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं और बाद में वो चीज़ें हमसे दूर हो जाती हैं या हमारा जो इंटरेस्ट है वो उन चीज़ों से हटना शुरू हो जाता है। ketu जिस ग्रह के साथ बैठता है उस ग्रह की जितनी भी चीज़ें होती हैं ketu उन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करता है और उस ग्रह की चीज़ों को वीक कर देता है। जैसे ketu अगर moon के साथ है तो पहले आपका संबंध अपनी मदर के साथ बहुत अच्छा होगा, बहुत उठना बैठना खाना पीना बातचीत ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी होंगी, लेकिन धीरे धीरे करके आपका जो रिलेशन है वो माँ के साथ बिगड़ना शुरू हो जाता है। तो ketu जो है वो दुख, अवसाद, सेपरेशन, डिटैचमेंट, आइसोलेशन, इन सब चीजों को सिग्निफाई करता है। ketu की जब दशा चलती है और अगर ketu किसी प्लेनेट के साथ बैठा है, जैसे moon के साथ बैठा है, तो उस पीरियड में क्या होगा, उस पीरियड में आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि आपको करना क्या है, आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे और मेटलिस्टिक चीजों का लॉस होता है। ketu हमारे माइंड को, हमारे सोचने की जो शक्ति होती है उसके ऊपर ketu अपना कंट्रोल कर लेता है और ketu इंसान को मेटलिस्टिक चीजों से हटा के स्पिरिचुअल वर्ल्ड की तरफ लेके जाता है और उसके कारण क्या होता है, कई बार बहुत बड़ा लॉस होता है। कई बार जो आपका बिजनेस चल रहा है आप उस बिजनेस को छोड़ देते हो, कहीं काम धंधा कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, छोड़ देते हो, छूट जाती है। कई बार इंसान ऐसे में क्या होता है, अपना घर छोड़ देता है, मदर फादर को छोड़ देता है।
तो उसको समझ में नहीं आता कि करना क्या है, तो आदमी मेंटली बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है। तो जब भी कभी आपके साथ ऐसी चीज़ें हों और ketu की दशा चले तो उस टाइम आपको lord ganesha की पूजा करनी चाहिए, because Lord Ganesha जो है वो ketu के देवता माने जाते हैं, ketu भी उनकी पूजा करते हैं। और lord ganesha की अगर हम बात कर रहे हैं तो lord ganesha को रिद्धि और सिद्धि का देवता माना जाता है। यानी जो भी आपकी बुद्धि है और बुद्धि के बल पर जो भी आप चीजें सिद्ध कर लेते हैं, हासिल कर लेते हैं, पा लेते हैं, वो lord ganesha के कारण होता है। तो इसलिए lord ganesha की पूजा करनी बहुत जरूरी है। अगर ketu की दशा आपके चार्ट में चल रही है या ketu का प्लेसमेंट या ketu की प्लेसमेंट कहीं भी आपके बर्थ चार्ट में होती है और आप अगर उस ketu के कारण बहुत ज्यादा परेशान हो, आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, तो उस टाइम lord ganesha के मंत्रों का जाप करें और lord ganesha की पूजा करें। सो गाइस, आज मैंने आपको बताया lord ganesha के बारे में कि lord ganesha की पूजा क्यों करनी चाहिए और उससे क्या क्या चीज़ें ठीक हो सकती हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं किसी ऐसी चीज़ के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.